नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। दोस्तों, ये वीडियो में भी टोटल आज जो है ट्वेंटी क्वेश्चन है, तो जो है आप लोग वीडियो लास्ट तक देखें और फिर जो है कमेंट करके बताइएगा कि आपको जो है ट्वेंटी में कितना स्कोर आया और आपको कुछ जो है नया सीखने को मिला या नहीं। ओके, तो आइए आज का वीडियो शुरू करें। जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन है, ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका ऑप्शन है कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, मेघालय। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर सोच लें। दोस्तों इसका आंसर होगा सही ऑप्शन ए, कर्नाटक। ब्रह्मगिरी वन्यजीव अभ्यारण्य है कहाँ? कर्नाटक में स्थित है। ओके, चलिए अब देखें क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या है? उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? इसका ऑप्शन है उदयपुर राजस्थान, ऑप्शन बी है पूर्वी चंपारण बिहार, पश्चिमी चंपारण बिहार, जयपुर राजस्थान। ओके, तो आप लोग अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ये जो है उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो बिहार में है, जो है राजस्थान में नहीं है। और बिहार में कहाँ है? पश्चिम चंपारण, वेस्ट चंपारण में। ओके, आइए अब हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है, पटना पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? ऑप्शन है ए बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर सोच लें और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश में है, बिहार में नहीं है। ओके, और जो है ये सब क्वेश्चन जो है एग्जाम में आते ही हैं। ओके, कन्फ्यूजन के लिए। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर चार।
क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, शांत घाटी, नीरव घाटी, साइलेंट वैली किस भारतीय राज्य में है? यह तीनों नाम एक ही है। ओके, आपको आएगा शांत घाटी कहाँ है, नीरव घाटी कहाँ है, साइलेंट वैली कहाँ है, तो इसका जो है सबका आंसर होगा एक ही। तो आप लोग अपना आंसर सोच लें। ऑप्शन है कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, मेघालय। और इसका आंसर तो अधिकतर आदमी को पता ही होगा जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, केरल। शांत घाटी कहाँ है? केरल में। आइए दोस्तों हम लोग देखें आगे क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच है, साइलेंट वैली केरल के किस जिले में स्थित है? और ये जो है एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, तो इसका ऑप्शन है कन्नूर, कोझिकोड, पालकर, कोट्टायम। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा सोच लें आप लोग। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी, पालकर जो है साइलेंट वैली स्थित है। ये, ये जो है केरल का एक डिस्ट्रिक्ट। ओके, आगे देखें, और ये चारों का चारों जो है डिस्ट्रिक्ट ही है केरल का। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर छः। छः नंबर है क्वेश्चन, फूलों की घाटी वैली ऑफ फ्लावर्स किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, राजस्थान। तो ये भी जो आती आसान क्वेश्चन है, तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, उत्तराखंड। ओके, फूलों की घाटी वैली ऑफ फ्लावर्स कहाँ है? उत्तराख-, उत्तराखंड में है। और दोस्तों आप लोग को ये बता दें कि ये फूलों की घाटी आता है किस जो है अभ्यारण्य जो है पार्क जो है इसका ये, ये मतलब विस्तृत रूप है। तो ये नंदा देवी जो है वो आपका उत्तराखंड में ही है। ये इसी पार्क का ही जो है विस्तृत रूप है, बढ़ाया गया है। कौन? फूलों की घाटी। ओके, तो ये भी क्वेश्चन आता है। ओके, फूलों की घाटी किस उद्यान का विस्तृत रूप है? तो उसका आंसर क्या होगा? नंदा देवी। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर सात।
क्वेश्चन नंबर सात है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? और इसका जो है इंग्लिश में है, इंग्लिश में भी आता है कि नेरी कहाँ है, ये नेरी। ओके, इसका पूर्ण रूप क्या है? National environmental engineering research institute NEERI कहाँ है? ऑप्शन है दिल्ली, हैदराबाद, नागपुर, बेंगलोर। तो आप लोग अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी नागपुर। तो आप लोग जो है ऐसे रखें याद, नेरी नागपुर। ओके, कौन? नेरी नागपुर। ओके, और ये मतलब आएगा ये जो है राष्ट्रीय पर्यावरण जो है अभियांत्रिक अनुसंधान संस्थान नागपुर, नहीं तो ऐसे भी आता है नेरी कहाँ है। ओके, इंग्लिश में लिख के इसका पूर्ण रूप भी पूछता है क्या है, तो इसमें आपका जो है तीन चार क्वेश्चन का आंसर है। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, केरल के शांत घाटी में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? ओके, वो साइलेंट वैली जो है उसमें किस प्रकार का वन पाया जाता है? ऑप्शन ए है मैंग्रोव वन, पर्णपाती वन, जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन और शंकुधारी वन। कौन सा वन पाया जाता है केरल के शांत घाटी में? आप लोग अपना आंसर सोचें। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन। कहाँ पे पाया जाता है? केरल के शांत घाटी में, जो है साइलेंट वैली में। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस वन को मानसून वन के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन है माउंटेन वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, मैंग्रोव वन और उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो आप लोग अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका आंसर होगा सही ऑप्शन बी उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, जो कि मानसून वन के नाम से भी जाना जाता है। ओके, आगे देखें हम लोग क्वेश्चन नंबर दस।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन कौन सा है? तो ऑप्शन है माउंटेन वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, मैंग्रोव वन और उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। तो आप लोग अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। ओके, हम लोग आ, आगे देखें क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में जंगल कितने प्रतिशत होने चाहिए? मतलब अभी है या नहीं वो चीज़ नहीं है, होने चाहिए तो चाहिए तो इसका आंसर आप लोग बताइए। ऑप्शन है ए बीस से तेईस प्रतिशत, चौबीस से अट्ठाईस प्रतिशत, इकतीस से चौंतीस प्रतिशत, बयालीस से पैंतालीस प्रतिशत। तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग सोचें। संतुलन के लिए कितना प्रतिशत जंगल होना चाहिए? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, इकतीस से चौंतीस प्रतिशत जो है जंगल होना चाहिए, जिससे पारिस्थितिकी संतुलन बना रहेगा। ओके, अब क्वेश्चन ये है कितना प्रतिशत अभी है। तो आइए हम लोग आगे देखें क्वेश्चन नंबर बारह। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह है, 2019 के रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में भारत में कुल कितने प्रतिशत जंगल है? ओके, और ये जो है रिपोर्ट जो है लास्ट आया है जो 2019 में आया है। ओके, तो आप लोग अपना आंसर बताएँ। ऑप्शन है ए जो है इक्कीस दशमलव पाँच सात प्रतिशत, इक्कीस दशमलव छः सात प्रतिशत, चौबीस दशमलव पाँच सात प्रतिशत, चौबीस दशमलव छः सात प्रतिशत। ओके, तो आप लोग अपना आंसर सोचें कि अभी वर्तमान में कितना प्रतिशत जंगल है, और ये जो है एग्ज़ाम में आता है, एकदम एग्जैक्ट आता है। ओके, तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, इक्कीस पॉइंट छः सात प्रतिशत अभी वर्तमान में जंगल है। ओके, लेकिन इकतीस से चौंतीस प्रतिशत होना चाहिए, तो अभी बहुत पीछे है। ओके, चलिए अब हम लोग देखें आगे क्वेश्चन नंबर तेरह।
तेरह नंबर क्वेश्चन है, नामदाफा national park किस भारतीय राज्य में है? तो ऑप्शन है केरल, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय। तो आप लोग अपन अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, नामदाफा कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। ओके, चलिए आगे देखें क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा है जहां कश्मीरी महामृग हंगुल प्रजाति के हिरण पाया जाता है? आपका जो है ऑप्शन है गिरबन, कान्हा, मुदुमलाई और दाचीगाम। ओके, तो आप लोग जो है अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा दाचीगाम अभ्यारण्य। ओके, ये आपका कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, कश्मीरी था, महामृग था। ओके, ये मदुमलाई कहाँ है? तमिलनाडु में है। कान्हा किसली कहाँ है? एमपी में है, मध्य प्रदेश में। और गिरवन कहाँ है? ये गुजरात में। ओके, चारों का चारों हो गया पता कहाँ कहाँ है। आगे देखें क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, सुंदरी वृक्ष किस प्रकार के वन में पाई जाती है? ऑप्शन है पर्वतीय वन, कंटक वन, ज्वारीय वन और मैंग्रोव वन। तो दोस्तों आप लोग जो है अपना आंसर सोच लें। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ज्वारीय वन। ओके, सुंदरी ज्वारीय। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर है, भारत का पहला जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? भारत का पहला। ऑप्शन है सुंदरबन, नीलगिरी वन, नंदा देवी और मन्नार की खाड़ी। आप लोग अपना आंसर सोचें। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नीलगिरी जो है जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र, वह भारत का पहला आरक्षित क्षेत्र है उन्नीस सौ छियासी में। भारत का पहला आरक्षित क्षेत्र कौन है? नीलगिरी, उन्नीस सौ छियासी में। ओके, भारत सरकार के द्वारा यह भारत का पहला जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था। आगे देखें क्वेश्चन नंबर सत्रह। और सत्रह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मानस पशु विहार national park किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो आप लोग अपना आंसर सोचें। इसका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी असम। असम में है मानस पशु विहार। ओके, आगे देखें क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, डुगोंग या समुद्री गाय किस जैवमंडल क्षेत्र का प्रमुख जीव है? ऑप्शन है ए कच्छ का रन, बी सिमलीपाल, सी मन्नार की खाड़ी, डी नीलगिरी। कहने का अर्थ है समुद्री गाय जो होता है वो कहाँ पाया जाता है। आप लोग अपना आंसर सोच लें। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मन्नार की खाड़ी में समुद्री गाय पाया जाता है। ओके, और ये आपका आता है डुगोंग किसे कहते हैं, तो एक ही नाम है डुगोंग या समुद्री गाय। आगे देखें क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, गहीर माथा अभ्यारण्य किस भारतीय राज्य में है? ऑप्शन है नागालैंड, उड़ीसा, बिहार या अरुणाचल प्रदेश। आप लोग अपना आंसर सोच लें। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जो है उड़ीसा। ओके, और आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर बीस। चलिए इसी से रिलेटेड है, उन्नीस से ही। गहीर माथा अभ्यारण्य किस जीव के लिए भारत में एकमात्र अभ्यारण्य है? मतलब यहाँ पे कौन सा एकमात्र जीव पाया जाता है बताइए। ऑप्शन है मगरमच्छ, कछुआ, हिरन, हाथी। तो आप लोग अपना आंसर सोचें। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन बी कछुआ। ओके, यह गहिरमाथा जो अब अति अभ्यारण्य है ये आपका जो है उड़ीसा में है और यहाँ पे कछुआ पाया जाता है और यह जो है कछुआ के लिए एकमात्र अभ्यारण्य भारत में है। ओके, तो दोस्तों आपको ये ट्वेंटी क्वेश्चन जो है कैसा लगा, आपको जो है ट्वेंटी में कितना नंबर आया, आपको जो है कुछ नया सीखने को मिला या नहीं। ओके, तो आप लोग जो है कमेंट करके बताएं और आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि जो है उनको भी कुछ सीखने को मिले और उनको जो है एग्ज़ाम में हेल्प हो। और, और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, जिससे हम अच्छा अच्छा वीडियो आपके लिए लाते रहें। तो मिलते हैं अच्छा से न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।